नमस्कार आप देख रहे हैं रिपब्लिक भारत और मैं हूँ आपके साथ गाईती शर्मा दोपेर के एक बच चुके हैं तमाम बड़ी खबरे आपको बताएंगे और दिपेश भी इस बुलिटन में मौजूद रहेंगे लेकिन शिरुवात इस वक्त की बड़ी खबर के साथ योगी आदितनात ने बड़ा बयान दिया करहल की घटना पर योगी आदितनात ने कहा है कि समाजवादी पार्टी ने राष्ट नायकों का अपमान किया है यह बड़ी खबर आपको बता दें योगी आदितनात ने कहा कि ऐसी पार्टी से उमीद क्या करें ऐसे लोग आतंक का महिमा मंदन करते हैं तो करहल की घटना पर बोले हैं योगी आधितनात ने गटना को दुर्भाग्य पूर्ण बताया क्या कुछ योगी आधितनात इसमाजवादी पार्टी को लेकर आईए सुनवाते हैं आपको इतनायक महारणा प्रताप की मूर्ती के साथ जिस परकार का अपमांचनक और आउमाना पूर्ण दिवार समाजवादी पार्टी के नेताओं का था वत्यन्त निंदनिय है मैं इस किर्टिक की भर्षना करता हूँ और ये केवल समाजवादी पार्टी का ने यही महाराष्ट के अंदर राउल गांदी के साथ भी था चात्रपती स्वाजी महाराच का एक मूर्ती उनका एक समर्थक उन्हें देना चाहता था राउल गांदी ने लेने से इंकार कर दिया? यह राष्ट नायक का संबान नहीं ये आतन्कियों का महमामंडन करेंगे पाकिस्तान का महमामंडन करेंगे माफ्या और अप्राधिक प्रविर्टी के तत्तों का जो समाज की सुरक्सा के लिए बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा के लिए खत्रा बने वे हैं उनका ये महमामंडन करेंगे आपको बता दें कि मैनपूरी में सपास कारेकरताओं का महराना प्रताप के अपमान का मामला सामने था उन पर आरोप लगा था बीजेपी का भी आरोप है कि करहल चौराहे पर महराना प्रताप की मूरती का सपा कारेकरताओं ने अपमान किया है यह तस्वीर हैं इस वक्त हम आपको दिखा रखेंगे हैं समर्थकों ने अपमान किया इस घटना के बाद बीज़पी कारेकरताओं ने भी जमकर नारिबाजी और हंगामा किया अब आरोफ है कि एस पी और बीज़पी कारेकरताओं के बीच भिरंद भी हो गई थी पार्टी या रोड़सो का कारेकर्ण था जिसमें जब रोड़सो खतम होने के बाद कुछ लड़के जो इसमें महाराना प्रताब की चौक पे आए और चबूत्रे पे चड़े और कुछ पार्टी पीसेस का जंडा लगाने का प्रयास किये और वहाँ पर कुछ नारेवाजी की जिसमें यहाँ पर जो CCTV पूटेज हैं उनको देखा जा रहा है और जो लोग हैं उनसे वर्टा की जा रहा है सारे साक्षों को इगठा किया जा रहा है उसके जोगी जोशी होगा उसके कार्ट है जिसके अंदर ये पाकिस्तान के कुछ लोगों के साथ नेपाल के कुछ लोगों के साथ ये कंटिनुसली चैटिंग करता था और अब बढ़ते आगे पाकिस्तान से भारत में सर तन से जुदा वाला प्लान नाकाम हो गया है सूरफ पुलिस ने एक ऐसे मौलवी को गिरफतार किया है जिसके निशाने पर हिंदुवादी नेता थे जिसके लिए पाकिस्तान से एक करोड रुपए देने की बाद भी सामने आ रही है मामले में अब सेंट्रल एजेंसिया मौलवी के कुंडली खंगाले में जुट गई है रपोर्ट आपको दिखाते हैं सर्तन से जुदा प्लान फेड़ सूरत में रचा जा रहा था सनातन विरोधी खेड सिर्पर टोपी बच्चों को मजभ़भी तारीम इस शक्स को देखकर तो लग रहा है कि एक आम मौलवी है लेकिन इस चेहरे के पीछे नापाक और खतरनाक मनसूबों को अंजाम देने की साज़िश रची जा रही थी लेकिन ये अपने खतरनाक मनसूबों में काम्याब होता उससे पहले ही ये पुलिस की ग्रफ्ट में आ गया सूरत से ग्रफ्तार ये मौलवी सोहेल है इसके निशाने पर हिंदुबादी नेता थे जिने मारने के लिए मौलवी ने पाकिस्तान से संपर्क साथ रखा था वो लगातार पाकिस्तानी हैंडलर से बाचीत करा था और इसके लिए वो वर्चूल नमबरों का इस्तमाल कर रहा था इस बात का خुलासा खुद सूरत पुलिस ने रिपाब्लिक भारत से बातचीत में किया है पुलिस ने इस बात का खुलासा तो किया ही है अब इसके नापात मनसूबों की चैट भी सामने आ गई है जो पाकिस्दानी हेंडर और सोहेल के बीच की बताई जा रही है जिसमें उपदेश राना को मारने के लिए एक करोड देने की बात कही जा रही है चलिए आपको उस वारल चैट से क्या बात हुई ये बताते हैं पॉल किया आपको इसको उड़ाना है बोल कर पाओगे काम पैसा एक खोका ये तुमको लॉक करना है मतलब काम कब करोगे अगर आज शकल में करोगे तो इस वक्त ये गुजरात में है इतना ही नहीं चैट में तिलंगाना की हिंदुबादी नेता राजा सिंग का भी जिक्र है चैट में नंबर वारल होने को लेकर बात चीच चल रही है भाई तुम्हारा नंबर वारिल कर दिया धकन ने इंस्टाग्राम पर डाल दिया अभी राजा सिंग को जो धंकी दिया था वो वाला वीडियो अब भक्त तुम्हें परिशान करेगा टेंशन आ लो दोबारा फेक नंबर बना कर आएंगे सूरत पुलिस के हाथ खुफिया जानकारी के बाद मौलवी सोहेल की गिलबां तक पहुँचे हैं फोन में कई अवैद गतिविधियों की जानकारी और दस्तावेज मिले हैं मौलवी के ग्रुप में सोशल मीडिया के जरिये पाकिस्तान, नेपाल, इंडोनेशिया, बियतनाम, खजाकिस्तान के लोग जुड़े हैं इतना ही नहीं, पुलिस चैड खंगालने के बाद ये भी दावा कर रही है कि आरोपी को पाकिस्तान के हेंडर ने भरोसा दिया था कि वो जल्द से जल्द मौलवी तक हतियार पहुचा देंगे हतियार दिलाईएगा, आप हमला करो, मुझे लेना तो है एक गन सूरत पुलिस मामने में सेंट्रल एजिंसियों की मदद ले रही है और मौलवी की सारी कुंडली खंगालने में जुट गई है इतना ही नहीं, कटरता फैलाने की कोशिश में जुटे मौलवी के मददगारों की तलाश कर रही है लेकिन सीमा पार से भारत विरोधी प्लानिंग फेल हो गई है ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत और चलिए अब आपको बता देते हैं कि आखिर कौन है मौलवी सूरत का रखने वाला के मौलवी सुहेल मौलवी सुहेल एक कंपनी में मैनेजर के, बच्चों को धार मिक सिख्षा देता के सुहेल मौलवी सुहेल की अमर 27 साल की के, कई दिनों से अव्यद गतिविद्यों में शामिल था मौलवी सुहेल के मोबाइल की जाच की जा रही है सुहेल के मोबाइल से कुछ दस्तावेज मिले के दस्तावेजों में चार लोगों को मारने का जिक्र के आपको ये भी बता दें उपदेश रहना को मारने की धमकी का जिक्र इस मैसेज में के धमकी मामले में मार्च में एफ आयार दर्च की गई थी इस मामले की जाच क्रैम ब्रांच कर रही थी सुहेल पाकिस्तान हैंडलर के बराबर संपर्क में था पाकिस्तानी हैंडलर से हथियार मांग रहा था सुहेल एक करोड रुपिय जुटाने की बात चल रही थी इसके टार इसके लिए वर्चुल नंबर का इस्तमाल सुहेल के द्वारा किया जा रहा था तो आखिर ये है मौलवी सुहेल जिसके द्वारा इस तरह की साजी श्रची जा रही थी जिसका खुलासा हुआ और इस बीच आपको बता दे कौन है मौलवी सुहेल दरसल आरोपी की उमर 27 साल बताई जा रही है और आपको ये भी बता दें कि धागे की फैक्टरी में ये मैनेजर बता जा रहा है इसके अलावा आरोपी मदर्से में भी पढ़ाता था ये भी बड़ी जानकारी मिल रही है आपको ये भी बता दे कि इसका बड़ा प्लान था कि कैसे हिंदुवादी नेताओं को टार्गेट करना है लेकिन अब ये धर्द अबोचा गया है पाकिस्तान से कनेक्शन की बाद भी सामने आरे इसके लावा कई और देशों से चैट भी निकल कर सामने आ चुकी है और शुलिए अब बात करतेंगाे प्रधानमंटरी नरेंदर मोदी की आवध दोरे की जो 22 मार्च को हुए परान प्रतिश्ठा के बाद पहली बार आयोध्या पहुँच रहेंगें आयोध्या पहुचने के बाद फ्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी भगवान राम लला के दर्शन करेंगे और उसके बाद भव्य रोट शो में शामिल कूंगे तो पी-म के दौरे को लेकर अवद नगरी किस तरह से सजधच कर तयार के वो तस्वीरे इस वक्त आप अपने टेल्विजन स्क्रीन पर देख पारगें के मंदिर में भी विशेश ये साथ सज्जा की गई है तो पूरे आयोध्या में आपको हर जगा सजावट नजर आ रही है पूलों से पूरे आयोध्या नगरी और रोट शो के रास्ते को सजाया सवार अगया है और शेली हम सीदे रुक करेते हैं आयोध्या ग्राउंड से हमारे सेयोगी अनामिका काली इस वक्त हमारे साथ लाइव चुड रही है अनामिका आप पर मौझूद है 22 जन्वरी के बाद ये पहला दौरा प्रधान मंत्री मोधी का एक बार फिर से राम लला से आशिर बाद लेने के लिए पहुँचेंगे लिए अभी क्या तस्वीरे वहाँ से दिखाई देरी अनामिका आज बहुत साथ महते पूर्ण हो जाती है पूरे देश के लिए क्योंकि पीए मोधी आज अध्याम एक बार फिर से दर्शन करने के लिए आने वाले है मंदर की प्रानपतिष्ठा के बाद ये पहला मौका होगा जब पीए मोधी की मौजूदगी यहाँ पर होगी पीए मोधी यहाँ पर पहले पूजार्चना करेंगे दर्शन करेंगे और ठीक यही से बगवान राम की दर्शन करने के बाद पूजा करने के बाद रोचों के शुरुवात हो जाएगी रोचो यहां से निकल करके जाए का लता मंगिशकर चौक तक यानि कि यह जो आप पुरा का पूरा रास्ता देख रही है इसी रास्ते पर जहां भी आपको लोगों की भारी भीड दिखाई दे रही है इसी रास्ते पर होते वे पीए मोधी सीधे जा हाँ इस समय मौका कुछ अलग है इस समय मौका चुनाओ का है ललु सिंग यहां से प्रत्याशी है बीजेपी की ओर से जो पुराने सांसत भी यहां पर रहे हैं तमाम कामकाज भी उनकी ओर से किये गए और इस बार मंदर का मुद्दा भी जोडशोर से गुझ रहा है लहाज चुनावी मौसर में पीए मोधी की मौझूद्या में बहुत बड़ा संदिश देने वाली है कम से कम यहां से लेकर के पूरे पुरवांचल में यू कहे तो अब शेत्र में और शायद यही बज़ए कि आज पीए मोधी के रोट्शों को लेकर सब की निगाहे लगी हुई है विल्कUL है नामिका जैसा आपने गाहा और विय आईपी गेड भी सजा दिया गया है जहां से प्रधार मंत्री एंट्री करेंगे वो भी दिखाया लेकिन यह मुख्युद्वार की तस्मeer है क्योंकि इसी दुमार को देखने के लिए लोगों की आखे तरसी हैं और आप देखिए कि लंबे समय के बाद जब मंदर का निर्माड हुआ और प्राण प्रतिष्ठा के बाद पहली बार प्रधार मंतरी नरेंद्र मोदी आयोध्या आ रहे इसलिए दौरा काफी एहम हो जाता है ये मुख्यद्वार है जिसे सजाया गया है लोगों के दर्शन पूजन के लिए अभी सिलसला लगातार जारी है लेकिन शाम को साथ बज़े का समय बेहत एहम होने वाला है जब प्रधार मंतरी यहाँ पर पहुचेंगे मंदिर जाएंगे महां से दर्शन करेंगे और इसी रासे से आपको बता दे मुख्यद्वार से प्रधार मंतरी मोदी रोडशो की शुनवात करेंगे और लता चौक तक जाएंगे जिसको लेका तैयारियां पूरी एक बार पीछे की भी तस्वीर आप दिखा दीजेगा आप अंकच किस तरीके से जो बैरिकेट्स किया गया है उसे भी भगवा रंग से रंग दिया गया है तो पूरी आयोध्या एक बार फिर से भगवा रंग मे रंगी हुई है आप नजर आ रही है चारों तरफ आयोध्या को इसी तरीके से सजाए गया है ये मुखिद्वार की तस्मीर है बहुत सारे लोग यहाँ पर पहुचे हम बात करने की कोशिश करेंगे आप लोग आए हैं दर्शन के लिए आज प्रिधार मंत्री भी आ रहे है आपको पता चलाओगा कितने उत्साइट हैं हम बहुत उत्साइट हैं और हमको आज पहली बार लाइफ में मोदी जी को देखने का मौका मिलने वाला है उस बात को लेके हम होड़ ज्यादा हर्शोज लिस है हम साथ बज़े सामने साइड में खड़े रहेंगे और मोदी जी है और राम जी के दर्शन हुए और मोधी जी के दर्शन हो रही है इस ब्लास फॉर आस सूप अ यह देखे लोगों की भावनाएं हैं और यह रास्ता लोग दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं लेकिन साथ दजे का समय जैसा यहां के लोग लगातार कह रहे हैं कि एहम इस जो तस्वीर है वो आज पूरे देश में मिसस्स देने वाली यहां कि प्येम मोधी आई इस रोडशो के शुरुवात करने वाले हैं हलाकि अभी जो सामान इभक्त दर्शन करने के लिए आते हैं उनको रोका नहीं गया है उनको मना नहीं किया गया है क्योंकि अभी शाम चला कि आज प्रदान मंत्री मोधी जी आने वाले हैं और यह भी पता चला कि यहां से दर्शन लेके आएंगे और यहां से पब्लिक शो सुरू होने वाला तो हम साथ बज़े तक सामने धूक में खड़े रहेंगे दूसरा हमारे लिए एक उत्सा की बात है कि आज हमारे रा अरा अरा वोधी अच्छा आप लोग बताएगे पीम मोधी को देखने का उसा है मंदर में पूजा अरचना तो हो गई इंतजार करना पीमोधी के लिए भी पर एंगे ना बिल्कुल करेंगे अपने यही रहेंगे मोधी चीए को अमरी ट्रेन हैं लेकिन हम ट्रेन कैंसल करे है अरे शोपाँ अप्रेन है अप्रेंट